Hello friends, welcome to our channel multi rose life. दोस्तों, हर एक मौसम की एक अलग ही खासियत और कुछ खामियां होती हैं। ऐसे ही गर्मी का भी हाल है, जहां गर्मियों में लोगों को आम, तरबूज जैसे कई फ्रूट्स गर्मी से राहत दिलाते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ इसी गर्मी के मौसम की वजह से लोगों का जीना दूभर भी हो जाता है। चिलचिलाती धूप और लू की वजह से लोगों का बाहर निकलना भी मुश्किल हो जाता है। इतना ही नहीं साथियों, भयंकर गर्मी का असर लोगों के स्वास्थ्य पर भी पड़ता है। कई गंभीर बीमारियों की चपेट में लोग आ जाते हैं, जैसे डायरिया, डिहाइड्रेशन, उल्टी, सिर दर्द, तेज बुखार, पेट दर्द आदि। इसलिए ही इस मौसम में लोगों को खासकर सावधान रहने और अपना बचाव करने की सलाह दी जाती है, ताकि गर्मी की चपेट में न आ सकें। लेकिन फिर भी कुछ लोग कई गलतियां करते हैं, लापरवाही को अंजाम देते हैं, जिससे स्वास्थ्य पर गहरा असर पड़ता है। उसके बाद लोग अस्पतालों के चक्कर काटते हैं, महंगी महंगी दवाइयों का सेवन करते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आप इस मौसम में कुछ चीजों का ख्याल रखेंगे और गलतियों को नहीं दोहराएंगे तो आप सुरक्षित रह सकते हैं और आप दवाइयों के सेवन से भी बच सकते हैं। तो चलिए साथियों, आज हम आपको बताएंगे कि गर्मियों के मौसम में भूल कर भी आपको किन चीजों को नहीं करना चाहिए। पहला, तुरंत ना पिएं ठंडा पानी। अक्सर देखा जाता है कि कुछ लोग इस कड़ी गर्मी में जब भी बाहर से घर आते हैं तो तुरंत प्यास लगने की वजह से फ्रिज से एकदम चिल्ड यानी ठंडा पानी पीने लग जाते हैं, ताकि गर्मी से उन्हें राहत मिल सके। लेकिन दोस्तों, ऐसा करना बिल्कुल गलत है, जबकि हमेशा लोगों को तुरंत पानी का सेवन नहीं करना चाहिए, बल्कि आकर पहले कुछ मिनट बैठना चाहिए और अपने बॉडी टेम्परेचर को नॉर्मल करना चाहिए और फ्रिज का ठंडे पानी की बजाय मिट्टी के मटके का पानी पीना चाहिए, क्योंकि फ्रिज का पानी आपको नुकसान पहुंचा सकता है, जिसकी वजह से आपको खांसी, जुकाम, सिर दर्द होना जैसी शिकायत हो सकती है। इसलिए हमेशा याद रखिए कि गर्मी में तुरंत ठंडे पानी का सेवन बिल्कुल ना करें। हमेशा पहले आराम करें और उसके बाद ही मटके के पानी को पिएं, क्योंकि मटका हमेशा रूम टेम्परेचर के हिसाब से पानी को ठंडा रखता है, जिसकी वजह से पीने पर लोगों को नुकसान भी नहीं होता है। दूसरा, ड्राई फ्रूट का सेवन करें कम। वैसे तो साथियों, ड्राई फ्रूट्स हेल्थ के लिए बहुत हेल्दी और पौष्टिक होते हैं, इसलिए इनका सेवन करना चाहिए। लेकिन गर्मियों के मौसम में इन्हें कम ही खाएं तो अच्छा होगा, क्योंकि ड्राई फ्रूट्स की तासीर बहुत गर्म होती है और गर्मियों में इनका ज्यादा सेवन करने से शरीर में गर्मी और भी ज्यादा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से शरीर में कई तरह की परेशानियां हो सकती हैं, एलर्जी हो सकती है, पेट में दर्द हो सकता है, पेट खराब हो सकता है। इसलिए हमेशा ध्यान रखें कि आप हर मौसम ड्राई फ्रूट का सेवन करें, पर गर्मियों में इसका सेवन बहुत कम कर दें। ऐसा करने से आपको गर्मी से राहत ही मिलेगी। तीसरा, तुरंत न नहाएं।
दोस्तों, अक्सर ये भी देखा जाता है कि लोगों को गर्मी जरा भी बर्दाश्त नहीं होती है, जिसकी वजह से जब भी वो बाहर से आते हैं तुरंत नहाने चले जाते हैं। लेकिन ऐसा करना भी बहुत गलत है। लोगों को तुरंत बाहर से आकर नहीं नहाना चाहिए, क्योंकि जब हम बाहर से घर आते हैं, फिर चाहे पैदल आ रहे हों या लंबी ड्राइव और राइडिंग के बाद, इस दौरान हमारे शरीर में पहले से ही गर्मी काफी बढ़ी हुई होती है। ऐसे में शरीर पर पानी गिरने से हमारे शरीर का तापमान गड़बड़ा जाता है, जिसकी वजह से जुकाम, सर्दी, सिर दर्द जैसी समस्या हो जाती है। इसलिए हमेशा ध्यान रखें कि बाहर से घर आने के बाद 10 से 15 मिनट तक आप आराम करें, उसके बाद नहाने जाएं, ताकि आपकी बॉडी का टेम्परेचर सामान्य हो जाए और आपको कोई भी नुकसान ना हो। चौथा, बाहर के मसालेदार खाने से करें परहेज। दोस्तों, आजकल के दौर में लोगों को बाहर के चटपटे मसालेदार खाने का शौक बहुत ज्यादा है। कुछ लोग घर का खाना ना खाकर बाहर का ऑयली, मसालेदार और जंक फूड खाना पसंद करते हैं, लेकिन अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए लोगों को बाहर के चटपटे मसालेदार खाने से दूर रहना चाहिए, क्योंकि गर्मियों के मौसम में मक्खी मच्छर जैसे कीड़े ज्यादा होते हैं, जो चीजों पर बैठकर अपने निशान छोड़ जाते हैं, जिसके बाद वही खाना खाने से पेट खराब हो जाता है, डायरिया जैसी शिकायत हो जाती है। इसके अलावा गर्मियों में ज्यादा मसालेदार और बाहर का जंक फूड खाना शरीर के लिए काफी नुकसानदायक भी होता है, क्योंकि गर्मियों में शरीर बाहर के मसालेदार, ऑयली और जंक फूड को पचाने में काफी समय लगाता है, जिसकी वजह से कोलेस्ट्रॉल लेवल, फैट शरीर में बढ़ने लगता है, पेट दर्द, कब्ज, सीने में जलन और फूड पॉइजनिंग की समस्या होने लगती है। इसलिए हमेशा ध्यान रखें कि गर्मियों के मौसम में आप जितना हल्का खाना खाएंगे और चटपटे मसालेदार बाहर के खाने से दूर रहेंगे, उतना ही आप सेहतमंद और बीमारियों से दूर भी रहेंगे। पांचवा, शरीर में ना होने दें पानी की कमी। दोस्तों, हमारे शरीर में 65 से 70% पानी होता है, इसलिए हमारे शरीर के लिए पानी बहुत जरूरी होता है। पानी शरीर में एनर्जी बनाए रखने में मदद करता है, लेकिन गर्मियों के मौसम में अक्सर शरीर में पानी की कमी हो जाती है। बार-बार पसीने आने से, टॉयलेट जाने से या पानी कम पीने से शरीर में पानी की कमी हो जाती है। वहीं पानी कम हो जाने पर लोग डिहाइड्रेशन का शिकार हो जाते हैं और काफी कमजोर हो जाते हैं। इसलिए साथियों, कभी भी अपने शरीर में पानी की कमी ना होने दें। नियमित रूप से पानी जरूर पिएं या फिर नारियल पानी, नींबू का रस, फलों का रस, गन्ने का रस का सेवन करें। इसके साथ ही तरबूज, खरबूज, संतरा जैसे फलों का भी सेवन करें। ये सभी चीजें शरीर में पानी की कमी को दूर करती हैं, जिसकी वजह से शरीर एकदम एक्टिव और एनर्जी से भरपूर रहता है। तो दोस्तों, आज हमने आपको बताया कि गर्मियों के मौसम में किन गलतियों को नहीं करना चाहिए। उम्मीद है ये जानकारी आपके लिए बहुत फायदेमंद होगी। ऐसी ही और महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए आज ही हमारे चैनल multi rose life को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें, ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें। Bye, take care, be happy. धन्यवाद।